भाई साब भासन देलूं तो बारत माता की एक बात तो आगर मैं इस बार आके अच्छा लगा मैं एक चुनाओ था उप चुनाओ बेटा सब जने बेठो जला एक आका एक आका पालिवाल जी अगर आप अनुशास निंता करी तो नीचे उतार दूँआ ध्यान रख लेना मैं पहली बार जब आगर आया था तो यूद कंग्रेस का अद्धेश था रेली निकली थी प्रदेश का जब मैं दूसरी बार आगर आया था तो उप चुनाओ था और वो गोरे भीया हमारा लड़े थे हमारी हालत पतली थी हम चुनाओ ओ आगर गये था फिर जब मैं तीस्री बार आगर आया तो सच्जनवर्माजी लोकसभा का चुनाओ लड़ रहे जब मैं चोथी बार आगर आया तो विपिनमान फेड़े विदान सबागा चुनाओं लड़े थे यह तर कि मैं आगर आया तो विपिनमान्केडे चुनाओं जीता हुआ था और आप अंतर आत्मा की बात है मैंने आज से ये चुनाव जीता उसके छे महिने बाद इसको घर भुला है विपिन को और मैंने का तू ऐसा कर सावेर हम उपचुनाव हार गये हैं ये सीट सो प्रतिशत हम जी सकते हैं अगर अपने पास केंडिडेट अच्छा हो तो तेरे इसका घर भ तो आपके तालिया मिलने चीए इसने कहा कि भीया मैं मरूं आ तो आगर में और जीऊं आ तो आगर में कुछ हो जाए छोड़ूं अब यहां पैसे कम लगेंगे कहीं से इखटे करेगा फिर खर्चा करेगा थोड़े कम देगा थोड़े ज्यादा देगा तकलिप पाएगा पूरे मिल रहे थे पर आपका प्रेम उस आफ़त को उस विफद को उस तकलीप को सेहने पर इसने कोई गुरेज नहीं कि यह एक बार नहीं कि मैंने बात इससे तीन चार बार अलग-अलग तरीके से कि तो मैं मानता हूं इत्ता समर्पन एक विधायक का एक जन पृति निद करेंगा यह मैं आप सबको इस भावना से कि मेरी जिंदिगी के 25 साल की राजनिति का जो छोटा मुटा अनुभाव है उस भावना को मैं बताना चाहता हूं कि इसने जिस तरीके से आगर के प्रति प्रेम बताया था वह अद्भूत अकल्पनी और मतलब एक पराकाष्टा का प्रेम था मैं अनरोद करना चाहता हूं कि ये जन आक्रोश यात्रा अभी एक जन आशिरवाद यात्रा निकली आगर मैं निकली अरे निकली अरे बोलो तो भया निकली या निकली निकली अलेंग नहीं अगल वगल से निकड़ गई तब बीजेपी भी अलेंग नहीं आओगी अगल वगल से निकड़ी आएगी पर जन आशिरवाद किस बात का इस बात का कि उज्जेन में 12 साल की लड़की के साथ बच्ची के साथ रेप हो गया उससे पहले इंदोर में 6 महीने 6-8-6 महीने की बच्ची के साथ एक बार रेप हो गया था इसलिए कि यहां रोज 10 बच्चियों के साथ रेप होता है यहां इसलिए कि 2 लाग भेने मद्धि प्रदेश से पिछले 3 साल में गायब हो गई किस लिए जनाशिरवाद मिले इसलिए कि 4 लाग करोड के करजे में मद्धि प्रदेश इसलिए कि आप सब पे 33-35-3000 का करजा है इसलिए कि मद्धि प्रदेश के मुक्यमंत्री हर एक महीने में 3000 करोड रुपे का करजा लेते हैं और उस करजा लेने का करते क्या हैं बड़े बड़े पांडाल से जाते हैं लाडली भेना का आईजन और प्रहेजन करते हैं लाडली भेना का टीवी पर विज्ञापन देते हैं अकबार में देते हैं एक बड़ा सा मंच उस पे ऐसा रेंप उस पे ऐसा माइक उस पे ऐसी ट जिन्दा है दस तारिक के दिन एक क्लिक से सब के घाते में हजार हजार उपए जाएंगे और दूसरे दिन बिजली का बिल हजार का आएगा भेनो राकि तुम्हारी सूखी निमनने दूंगा धाइस सो रुपए डालूंगा धाइस सो रुपए मैं आगर मैं कहा की जगे मिठे आव बता तो एक किलो गी अब आज किरिया आज जब अपनिया बठिया है भेनो इस बार से साड़े बारा सो फिर मैं सत्रा सो करूंगा फिर दो हजार एसा में तीन हजार तक जाओंगा अरे भाईया अगला दो मेना मद तु रही गोजनी तो फिर सत्रा सो कसे जाओगा सहीए गलत है बात या है कि एक मुख्य मंत्री ने कैसा प्रदेश में एसा जिसमें मंडिया बंध है पटवारी हर्ताल प अच्छा यो बताओ एक लाग में कित्ती दो दो पचास पचास हिजार की घड़ी रही दो रही तो फिर एक करोण में कित्ती रही फिर दो करोड़ में कित्ती रही फिर तीन करोड़ में कित्ती रही फिर पांच करोड़ में कित्ती रही अरे पांच पांच सो की कित्ती घड़ी दस करोड़ मरें कित्ती बीस करोड़ मरें कित्ती तीस करोड़ मरें कित्ती चारी चालिस करोड़ मरें पचास पचास करोड़ जो वो वो शोले फिल्म देखी थी तम नहीं तो गबबर सिंग को पचास पचास को असदूर जब बच्चार होता है तो मा केती चुफ हो जाओ नि तो गबबर सिंग आ जाएगा यो गबबर सिंग है शिवराज सिंग चोहान याद रखो जो यहाँ बात 50-50 करोड काका तमारे देखे आज कोनी एक पूरो घर भरे जान फिर भी चार पांट टोपला बहार रखना पड़ा इत्ता रही बात यहाँ है कि एक तरफ है कांग्रेस पार्टी जिसने किसानों के लिए स्वेत करांति लाई हरित करांति लाई उन्होंने कहा कि जई जवान जई किसान बहुत तर कि कमलनाथ जी न ग्यारा हजार करोड रुपया दिया और 27 लाग किसान ना करी नमाप करिया हमने किसान ना का लिए करने की कोशिश करी उको इतिहास है और भारती जंता पार्टी ने कहीं करियो नरेंद्र मोधी जी न तीन काड़ा कानून लाया फिर उकाबाद भूमिया द करना वाने डबल लागत कर दी किसान ना की अरे भया अभी कांदा यहां प्याज भोग निवह और अभी प्याज अभी एक्स्पोर्ट भी रहा था यहां कई जो सोड़ा रुपे किलो ही जो चारीश प्रतिशन ड्यूटी लगई दी प्याज को भाव कम ही क्यों सही गलत लस चुराज की 20 साल तमारे 20 साल में तमने हेलिकाप्टर ना हवई जाज ना लाडलीन भेयन ना भांड जीन और किसान की 6000 से 3000 तो फिर चुराज जी करेंडू छेगी ने अरे यह आशिरवात की जर्रत है कि आक्रोश की जर्रत है आक्रोश की जर्रत है तुम्हारो तबसान है क्यों है राऒल गा जंड autor गांदी जिनन फ्रेंट से प्यार से महब्द से यो देश्ष सब को है इस भगवान राम को अधिकार होनों चीए इन नहीं कहीं कि भाइया सब का खून को रंग लाल है यह लोग ने जो नप्रट की बात करें घरणां की बात करें यह यो हिंदुन यह मुसल्मान यह जो यह बात कर रहा है यह लोग है यूचलोग्यावाज कर पेला अभी जाता था या द्या सा मतलब है यह याद रखो जो तम महारों आपसा अन्रोध है राउल गांदी एक असो नेता है जिन पर पचास हजार करोड़ रुप्या नरंद्र मोदीन इन्हीं टीवी ना कर मीडिया कर इना शोशल मीडिया का खर्चों करें उनकी इमेज खराब करना का परूज जो देश का हित की बाद थी जो इंसानियत का हित की बाद प्राचीन भारत की बाद थी जो भविश्का भारत की बाद थी वी करता रहा आज तक साड़ा तीन हजार किलोमेटर पेदल चली नियाज आगर से गया था तम सब साक्षी था तम सब सम्मिलित था बड़ी बड़ी हिगी थीज पर कैसर लिगी देश में प्रेम होनों चिए प्यार हो लुँचिए एंसानियत हो दूँचिए आध्य और नहीं में कउपाणचिक स्वाओं ग्व zaw Yang way लियू esse और हाधी महारा है फ्र HudsonFamgorka Aiddod바 ुंगा नहीं पर एक बात जरूर है कि भोत समर्पन सेवा कहीं होए लगन सेवा कहीं होए इंदोर सा मैंने सोचो नहीं थो क्यों यह टिखी जाएगो पर तमारा प्यार ने लाड़ने प्रेम नो इकी लगन मतलब अन्थ शब्द निये कि तारीब का पर इक अपनों जो यो देश मस्तप सभी बढ़ गो माँ को मंचरी बढ़ो तो यूंद रखो तो मारी भविश्वानी है उस सब बढ़ो इको साथ बिदो जो और गोसा बोर्विए और तू जैसा विनर्म अभी है वेशाई विनर्म बना रहना यह मेरा आशिरवाद है तेरेको भारत मातागी आधनी आक्सिजन में जिनना नरेंद्र मोधी जब यह अक्सिजन लोगना का सरकार में पहुचे रही थी कोविड में तमने टीवी पर देखा था यह यह जवी जरह निकाल तो दीपता लगेगा यह देख यह वह ही है यह विक्रान भूरिया जी अपने यह हमारे इंदोरा जी हम सब लेकी केवल मिशन पर निकले कौन से मिशन पर आपकी बार आपकी बार जात पर ना पात पर महर लगेगी सिरी निवास जी ताड़ी में जोड़ से